Hello dear students, welcome to PVR study. तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है, आप class9th के इस समय मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, एक्सरसाइज चल रहा है आपका 7.4 आज चलेगा, 7.3 खत्म हो गया। मैंने दो क्वेश्चन होमवर्क दिया, आप लोग उसको करना, नहीं आएगा तो बताना। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसमें बहुत ही सिंपल सा है, वेरी सिंपल है। कह रहा है कि दर्शाइए कि समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है। कर्ण मतलब हाइपोटेनियस। आपको पता है कि जब हम एक राइट एंगल बनाते हैं, समकोण बनाते हैं, ये इधर साइड आप देखो तो इसमें एक ही एंगल होता है जो बहुत मतलब सबसे बड़ा होता है, है ना। वो कितना होता है, 90 का होता है। ये कितने का है, 90 अंश का है। तो ये हमसे ये पूछ रहा है कि भाई सिद्ध करो कि ये जो लंबी वाली भुजा ये सबसे बड़ी होती है। वो तो सबको पता है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, लेकिन हमें इसको क्या करना है, प्रूव करना है। तो चलिए क्या करेंगे, हम इसको प्रूव करते हैं। इधर साइड में आप लिखो हल, दिख तो रहा ना यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं ना। ये यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड सबके लिए इंपॉर्टेंट है, चूँकि एनसीईआरटी पैटर्न जो है वो दोनों में होता है। सीबीएसई में ओनली इंग्लिश में क्वेश्चन होगा, बस इतना ही डिफरेंस है। देखो सबसे पहले हम मानेंगे let's a triangle ABC, ऐसे बोलते हैं ना इंग्लिश में, हम लेकिन हिंदी में लिखवाएंगे, आप लोग लिखो। माना माना त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, या फिर ऐसे लिख लो माना, हाँ त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है। ये मैंने मान लिया, उसको बना लिया। ये क्या है, एक समकोण त्रिभुज है। और नीचे लिख लो और आगे, जिसका कोण बी, जिसका कोण बी समकोण है। क्या है, समकोण है, मतलब 90 अंश है। हमने बना लिया कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण भी क्या है, समकोण है, इतना सबको पता है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर angle A plus angle B plus angle C equal 180 कर सकते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ये त्रिभुज की एक परिमेय होती है, आप सभी ने पढ़ा होगा। कोष्टक में रीजन लिख लो, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग, तीनों अंतः कोणों का योग क्या होता है भाई, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल होता है 180। ये सिंपल सा मैंने लिख दिया बस, बाकी इसमें नया कुछ तो किया नहीं। आ, इसको मैं नीचे लिख देता हूँ, क्लियर हो जाए आपको, कोई डाउट ना रह जाए। ये लो, ठीक है। अब हम एक काम कर सकते हैं, एंगल ए छोड़ दो, एंगल बी का मान हम 90 रख सकते हैं इसमें से, चूँकि इसमें से 90 दिया है। और दूसरा जो है एंगल सी, देखो एंगल सी को भी तुम क्या करोगे, ऐसे लिख दोगे 180। फाइनल में अगर आप यहाँ से angle A plus angle C निकालोगे तो आपको 180 माइनस 90 मिलेगा, मतलब angle A plus angle C equal 90। यहाँ से आपको एक बात समझ में आ रही होगी कि हमारा जो कोण सी और ए है दोनों को मिला करके 90 अंश हो रहा है, दोनों को जोड़ने के बाद क्या होगा, 90 होगा। लेकिन जो एंगल बी है वो अकेले ही 90 है, यानी कहने का ये मतलब है इन दोनों के योगफल के बराबर है वो।
है ना। सभी को समझ में आ रहा ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। चलो इतना लिख लिए, अब कोई दिक्कत नहीं ना, इतना हो गया। चलो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर वीडियो रोक के लिख लो, बहुत जल्दी करो भाई, देर मत करो चूंकि टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है। इतना होने के बाद आपको कुछ लाइनें लिखना है स्पष्टीकरण में, मैं बोल रहा हूँ लिख लो। लिखो, अतः सबसे बड़ा कोण बी है, अतः सबसे बड़ा कोण बी है, भाई नीचे लिखोगे तुम लोग, हाँ। अतः सबसे बड़ा कोण बी है क्योंकि ये 90 अंश है, क्योंकि ये 90 अंश है, जबकि, जबकि angle A plus angle C equal 90 है। क्या है? Angle A plus C equal 90 है, मतलब कि दोनों का योग क्या है, 90 है, मतलब दोनों का, ओ सॉरी, हाँ, मतलब दोनों न्यून कोण होंगे। क्या होंगे? न्यून कोण होंगे। भाई सिंपल सी बात है, अगर दो कोणों का योगफल 90 है तो दोनों न्यून कोण हैं। न्यून कोण वो होते हैं जो, अ, 90 से कम होते हैं, एक 1 डिग्री से लेकर के 89 तक होते हैं। तो अगर पहला कोण हम एक मान सकते हैं, दूसरा 89 भी मान सकते हैं, दोनों मतलब न्यून कोण है। इतना हो गया, जो प्रूव करना वो चीज़ मैं बता रहा हूँ, ध्यान दो। अब आगे आप लिखोगे ए सी सबसे बड़ी भुजा होगी, हमें वही तो सिद्ध करना था ना। नीचे लिखो अतः ए सी सबसे बड़ी भुजा होगी क्योंकि ए सी सबसे बड़ी भुजा होगी क्योंकि किसी त्रिभुज में, किसी त्रिभुज में सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा, सबसे बड़े कोण के सामने की भुजा सबसे बड़ी होती है। ये मैंने C P C T rule में पढ़ाया था, अगर नहीं देखे हो तो कमेंट करके बताओ, हम आपको दिखा देंगे, उसको जरूर देख लेना। डिस्क्रिप्शन में देखो, हो सकता है लिंक अभी आपको मिल जाए तो उसे देख लीजिए, ठीक है। ये सबसे बड़ा कोण 90 है, इसके सामने की जो एंगल होगा वो क्या है, एसी है, और एसी क्या होगी, सबसे बड़ी भुजा होगी। अगर ये सबसे छोटा कोण है तो इसके सामने की भुजा सबसे छोटी भुजा मानी जाएगी। ये मैंने आपको पढ़ाया था जब एंगल की प्रॉपर्टी पढ़ाया था, उसमें बहुत अच्छे से आपको पढ़ाया था। स्टार्टिंग में जब समबाहु विषमबाहु त्रिभुज बताया था उसमें बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया था, है ना। तो बच्चा आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो। वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करो, आपको सब कुछ मिलेगा। ये आपने फर्स्ट क्वेश्चन देख लिया। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे या फेसबुक पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो आप इस नंबर पे अपना नाम, क्लास का नाम, जिले और राज्य का नाम लिख के व्हाट्सअप करें और आपको पूरा Complete कोर्स मिल जाएगा एक साथ में। लेकिन उसके लिए आपको कुछ शुल्क जमा करना होगा। लेकिन अगर आप फ्री में पढ़ना चाहते हो तो यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री में चैनल सब्सक्राइब करो, नीचे डेली आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहेंगे और आप पढ़ाई करते सक मतलब करते रहिए, ठीक है। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत कोटि कोटि शुक्रिया। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों में शेयर करो, सहपाठियों में, और आप PVR STUDY Allahabad channel और PVR STUDY 3.0 channel को सब्सक्राइब करके बने रहिए हमारे साथ। हम आपको पूरा Complete कोर्स यूट्यूब पर देंगे और आप आसानी से धीरे धीरे सब कुछ सीख जाएंगे। अगर आपको कुछ भी नहीं आता, मैथ में बिल्कुल कमज़ोर हैं, तो आप जीरो लेवल वाली क्लास देखिए जिसमें कक्षा एक से पढ़ाया जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।